आज की इस वीडियो में आपको IOCL Indian oil की तरफ से बहुत ही बड़ी बम्पर वैकेंसी आ चुकी है, जिसमें टोटल पोस्ट की बात करें तो 1760 पोस्ट के लिए अभी इसमें वैकेंसी आउट की गई है। जो भी ऐसे कैंडिडेट हैं जो इसमें इंटरेस्टेड हैं, अप्लाई करना चाहते हैं, जरूर से कर सकते हैं। ऑल इंडिया से कहीं से बिलोंग करते हैं, जरूर से इसमें एलिजिबल हैं, अप्लाई कर सकते हैं। फ्रेशर कैंडिडेट इसमें एलिजिबल हैं, अप्लाई कर सकते हैं। इसका जो ऑफिशियल नोटिफिकेशन है मैं आपको ओपन करके दिखाने वाला हूँ, बताने वाला हूँ। तो वीडियो को एंड तक जरूर देखते रहिए, जिनसे कि सभी कुछ आपको पता लगेगी। और चैनल पर पहली बार विजिट करें, अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्दी से सब्सक्राइब कर लीजिए, साथ ही बेल आइकन प्रेस कर लीजिए, जिनसे कि इसी तरह के जो भी जॉब्स और वैकेंसी की नोटिफिकेशन आती है इस चैनल के माध्यम से आपको मिलती रहती है। Telegram Channel से अभी तक ज्वाइन नहीं किया है तो वीडियो के डिस्क्रिप्शन में और कमेंट सेक्शन के पिन कमेंट में लिंक दिया गया है, जरूर से ज्वाइन होकर के रहिएगा। वहाँ पर आपको सभी लेटेस्ट नोटिफिकेशन मिलती रहती है। चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। देख सकते हैं ये इसका ऑफिशियल एडवर्टाइजमेंट नोटिस है। Indian Oil Corporation Limited marketing division की तरफ से अभी ये वैकेंसी आउट की गई है, जिसका एडवर्टाइजमेंट नंबर आपको यहाँ पर देखने के लिए मिल जाएगी। डेट देख सकते हैं यहाँ पर 14 दिसंबर 2022 के डेट में ये वैकेंसी रिलीज़ की गई है। इसमें बहुत सारे पोस्ट में यहाँ पर वैकेंसी आपको देखने के लिए मिलेगी। बहुत सारे यहाँ पर स्टेट्स दिए गए हैं जिसमें अभी ये वैकेंसी आउट की गई है। पोस्ट की बात करें तो इसमें अभी अप्रेंटिस के पोस्ट पर वैकेंसी अभी आउट की गई है। तो जो भी ऐसे कैंडिडेट हैं जो अभी तक अप्रेंटिस कहीं पर नहीं कर रखे हैं और करना चाहते हैं, या आप जब भी पास किए हैं उसके अभी जो तीन साल नहीं हुए हैं, तो आप लोग उस केस में अप्रेंटिस कर सकते हैं। अप्रेंटिस करने का फ़ायदा होता है कि अगर आप कहीं पर भी अप्रेंटिस करते हो अप्रेंटिस, तो जब भी उसमें परमानेंट जॉब्स वैकेंसी आती है तो उसमें आपको प्रेफरेंस दिया जाता है। अभी जो ये अप्रेंटिस IOCL में आप करके रखोगे तो IOCL में जब भी वैकेंसी आएगी तो उसमें आप ही लोगों को पहले कंसीडर किया जाएगा। इसमें एक साल की ट्रेनिंग दी जाती है और उस दौरान आपको कुछ स्टिपेंड भी दी जाती है। तो यहाँ पर आपको अभी जो वैकेंसी देखने के लिए मिलेगी टेक्नीशियन, ग्रेजुएट और ट्रेड। ट्रेड अप्रेंटिस आईटीआई वालों के लिए होता है, टेक्नीशियन अप्रेंटिस डिप्लोमा वालों के लिए होता है और ग्रेजुएट अप्रेंटिस बी बीटेक वालों के लिए होता है। तो यहाँ पर आपको जो स्टेट्स दिख जाएंगे तो बहुत सारे स्टेट्स के लिए यहाँ पर दिया गया है, जिसमें कि आपको यहाँ पर दिखेगा तमिलनाडु एंड पुडुचेरी, कर्नाटका, केरला, आंध्र प्रदेश, तेलंगाना, महाराष्ट्र, गुजरात, गोवा, मध्य प्रदेश, छत्तीसगढ़, यूटी और दादर एवं नगर हवेली, अंडमान एवं निकोबार, वेस्ट बंगाल, बिहार, ओडिशा, झारखंड, असम, सिक्किम, दिल्ली, हरियाणा, पंजाब, UT of Chandigarh, Himachal Pradesh, UT of J and K, UT of Ladakh, Uttar Pradesh, Rajasthan और उत्तराखंड। ये सभी स्टेट्स में अभी ये वैकेंसी आउट की गई है। इस नोटिफिकेशन पीडीएफ में आपको सभी स्टेट्स के अलग-अलग यहाँ पर वैकेंसी दी गई है, जिसमें कि यहाँ पर आप लोग वेस्ट बंगाल का देख सकते हैं। वेस्ट बंगाल में जो जो यहाँ पर टेक्नीशियन का, ट्रेड अप्रेंटिस का जो भी यहाँ पर वैकेंसीज हैं सभी को यहाँ पर दिया गया है। तो आप लोग अपने स्टेट के अनुसार से यहाँ से उसको देख लीजिए कि आपका जो स्टेट हो उसमें कौन कौन से ट्रेड में वैकेंसी है, कौन कौन से ब्रांच में वैकेंसी है, कितनी नंबर ऑफ वैकेंसी है। तो आप जिस भी स्टेट में अप्लाई करना चाहते हैं कर सकते हैं। अलग-अलग स्टेट में अलग-अलग यहाँ पर ग्रेजुएट अप्रेंटिस का, जैसे कि यहाँ पर देख पाएंगे यहाँ पर ग्रेजुएट अप्रेंटिस का यहाँ पर दिया गया है। तो अलग-अलग यहाँ पर स्टेट्स हैं, उसको देख लीजिएगा कितने किस में कितनी नंबर ऑफ वैकेंसी है, कहाँ पर अप्लाई करना चाहते हैं। तो अगर इस नोटिफिकेशन को डाउनलोड करके देखिएगा, पहले आप समझ लीजिए इसके लिए आप एलिजिबल हैं कि नहीं, उसके बाद आप इसको डाउनलोड करके देख लीजिएगा कि आप किस स्टेट से अप्लाई करना चाहते हैं और कितनी नंबर ऑफ वैकेंसी उसमें दी गई है और आपके लिए उसमें वैकेंसी है कि नहीं है। तो इसमें लगभग लगभग सभी स्टेट से वैकेंसी निकल करके आ रही है और सभी ब्रांच के लिए लगभग लगभग निकल करके आ रही है। तो आप लोग इसको देख लीजिएगा। इसमें आपका civil, electrical, mechanical, electronics, computer science लगभग लगभग सभी ब्रांच के लिए इसमें अभी वैकेंसी दी गई है। तो जो भी अप्रेंटिस करना चाहते हैं ज़रूर से इसमें अभी अप्लाई कर सकते हैं, ट्राई कर सकते हैं। अब बात कर लेते हैं इसमें क्या क्वालिफिकेशन या एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया रहने वाली है। तो यहाँ पर सभी का डिसिप्लिन या कोड दिया गया है, तो आप लोग इसको देख लीजिएगा कि जो कोड है उसमें क्या क्वालिफिकेशन है। मैं आपको डायरेक्ट ब्रांच वाइज यहाँ पर मैं दिखा देता हूँ, बता देता हूँ। इसमें आईटीआई फीटर वाले अप्लाई कर सकते हैं। इसमें आप लोग अगर टेंथ के बाद आईटीआई कर रखे हैं इलेक्ट्रीशियन ट्रेड में तो अप्लाई कर सकते हैं। उसके बाद यहाँ पर इलेक्ट्रॉनिक्स मैकेनिक आईटीआई वाले अप्लाई कर सकते हैं, इंस्ट्रूमेंट मैकेनिक आईटीआई वाले। उसके बाद यहाँ पर आपको मैकेनिक्स आईटीआई वाले अप्लाई कर सकते हैं। उसके बाद जो एक सौ एक पोस्ट कोड है इसमें आपको डिप्लोमा वाले अप्लाई कर पाएंगे मैकेनिकल ब्रांच में। अगर आप लोग डिप्लोमा कर रखे हैं थ्री ईयर का तो इसमें अप्लाई कर सकते हैं। उसके बाद यहाँ पर अभी जो वैकेंसी है सभी टेक्नीशियन अप्रेंटिस के पोस्ट पे हैं, तो इसमें इलेक्ट्रिकल डिप्लोमा वाले अप्लाई कर सकते हैं। इसमें देख सकते हैं इंस्ट्रूमेंटेशन इंजीनियरिंग में अगर आप लोग डिप्लोमा कर रखे हैं तो अप्लाई कर सकते हैं। इसमें सिविल में अगर आप लोग थ्री ईयर का डिप्लोमा कर रखे हैं तो अप्लाई कर सकते हैं। उसके बाद यहाँ पर आपको electrical and electronics triple E में अगर कोई डिप्लोमा कर रखे हैं तो अप्लाई कर सकते हैं। इलेक्ट्रॉनिक्स में कोई डिप्लोमा कर रखे हैं तो अप्लाई कर सकते हैं। ग्रेजुएट अप्रेंटिस में यहाँ पर बी ए, बी कॉम और बी एस सी वालों के लिए दी गई है। उसके बाद यहाँ पर आपको ट्रेड अप्रेंटिस में डाटा एंट्री ऑपरेटर से यहाँ पर वैकेंसी दी गई है। यहाँ पर आपको ट्रेड अप्रेंटिस में डाटा एंट्री ऑपरेटर में वैकेंसी दी गई है। जो भी ऐसे कैंडिडेट हैं जो पहले कभी अप्रेंटिस कर रखे हैं वो लोग इसमें अप्लाई नहीं कर सकते हैं। और जो भी ऐसे कैंडिडेट हैं जो पास आउट होने के तीन साल आप कंप्लीट कर चुके हैं वो लोग भी अप्लाई नहीं कर सकते हैं। तो इकतीस बारह दो हज़ार बाईस तक जो भी ऐसे कैंडिडेट हैं जिनको पास आउट हुए तीन साल हो गए हैं वो लोग इसमें अप्लाई नहीं कर पाएंगे, वो लोग इसमें एलिजिबल नहीं है। बात करते हैं एज लिमिट की, तो आपका जो एज है वो मिनिमम 18 इयर्स होना चाहिए और मैक्सिमम 24 इयर्स होना चाहिए। 18 से लेकर के 24 के बीच में आपका एज होना चाहिए। इन केस अगर आपका एज 24 से ज़्यादा हो गया है उस केस में आपको अलग अलग कैटेगरी में कुछ रिलैक्सेशन आपको देखने के लिए मिल जाएगी। बात करते हैं कि कितने इसमें ड्यूरेशन की ट्रेनिंग होने वाली है, तो आपका यहाँ पर 12 मंथ्स का होगा all discipline except trade apprentice में डाटा एंट्री ऑपरेटर के लिए 15 मंथ का और रिटेल सेल्स एसोसिएट के लिए 14 मंथ का, और बाकी जो बच गए सभी के लिए आपको 12 मंथ्स का इसमें रहने वाली है। सिलेक्शन प्रोसेस किस तरीके से होने वाली है, तो इसमें आपका ऑनलाइन टेस्ट कंडक्ट करवाया जाएगा, जिसमें कि आपसे एमसीक्यू टाइप्स क्वेश्चन पूछे जाते हैं। आपसे जो भी रिलेवेंट ब्रांच है उसमें अगर आप जो भी मार्क स्कोर करोगे उसी के आधार पर आपका इसमें सिलेक्शन होने वाली है। अब बात करते हैं कि आप इसको कैसे अप्लाई कर सकते हैं, तो आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में जाना होगा, वहां पर आपको अप्लाई ऑनलाइन के नाम से लिंक मिलेगा, उस लिंक पर क्लिक करके डायरेक्टली आप लोग इस फॉर्म को अप्लाई कर सकते हैं। अप्लाई करने का जो डेट है वो फोर्टीन दिसंबर 2022 से स्टार्ट हुई है 10 बजे से, और थर्ड जनवरी दो तक शाम के पाँच बजे तक आप लोग इसको अप्लाई कर सकते हैं। इस वैकेंसी में आप किसी भी पोस्ट के लिए अप्लाई कर सकते हैं, लेकिन एक ही पोस्ट के लिए अप्लाई कर सकते हैं और एक ही डिसिप्लिन कोड में आप अप्लाई कर सकते हैं, जो कि आप लोग यहाँ पर देख सकते हैं, एनी वन डिसिप्लिन या code only. Candidate have to apply for any one discipline code only. तो आप किसी एक डिसिप्लिन कोड के लिए इसमें अप्लाई कर सकते हैं। अप्लाई करने से पहले आपको ज़रूर से ध्यान रखना होगा, जनरल इंस्ट्रक्शंस में आपको ध्यान रखना होगा कि डिप्लोमा होल्डर्स के लिए नेट्स पोर्टल पर रजिस्ट्रेशन होना बेहद ही ज़रूरी है और आईटीआई होल्डर्स के लिए आईटीआई पोर्टल पर रजिस्ट्रेशन होना बेहद ही ज़रूरी है। उसके बाद आप लोग इसको अप्लाई करने के लिए जाइएगा। इसको अप्लाई करने के लिए वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दिए गए लिंक पर आपको क्लिक करना होगा। जैसे क्लिक कीजिएगा तो आप लोग यहाँ पर आ जाओगे। यहाँ पर आने के बाद आपको ये वैकेंसी का नोटिफिकेशन यहाँ पर देख लेना है, जो मार्केटिंग डिवीज़न का ग्रेजुएट टेक्नीशियन और ट्रेड अप्रेंटिस का है। यहाँ पर एडवर्टाइजमेंट नंबर आप लोग मिला लीजिएगा, यहाँ से डाउनलोड कर सकते हैं। और यहाँ पर लिंक दिया गया है, इस लिंक पर जैसे क्लिक कीजिएगा तो आप लोग यहाँ पर आ जाओगे। यहाँ पर आने के बाद आप लोग इसमें रजिस्ट्रेशन कर सकते हैं। न्यू रजिस्ट्रेशन के लिए यहाँ पर आपको क्लिक करना होगा। यहाँ पर क्लिक करके रजिस्ट्रेशन कर लीजिए। उसके बाद लॉगिन करके आप लोग इस फॉर्म को कम्प्लीटली फिल कर सकते हैं। उसके बाद लॉगिन करने के लिए यहीं पर आपको कैंडिडेट लॉगिन का ऑप्शन दिखेगा, इस पर क्लिक करके आप लॉगिन भी कर सकते हैं। तो इस तरीके से आप लोग इस फॉर्म को फिल कर सकते हैं। यहाँ पर आपको रजिस्ट्रेशन, न्यू रजिस्ट्रेशन में किस पोस्ट के लिए आप अप्लाई करना चाह रहे हैं, यहाँ से आप अपना स्टेट सिलेक्ट कीजिए। उसके बाद यहाँ से किस पोस्ट में अप्लाई करना चाह रहे हैं उसको सिलेक्ट कीजिए। आप अपना लोकेशन प्रीफरेंस यहाँ पर डाल सकते हैं। यहाँ पर एक दो तीन चार पाँच प्रीफरेंस आपको यहाँ पर डालने के लिए बोला गया है, तो आप अपने अनुसार से यहाँ पर उसको सिलेक्ट कीजिए। यहाँ पर आपसे नेट्स पोर्टल का रजिस्ट्रेशन नंबर मांगा जाएगा, ये आपको डालना जरूरी है। उसके बाद यहाँ से आप लोग अपना कैटेगरी फिजिकली हैंडीकैप्ड है कि नहीं, डेट ऑफ बर्थ, रिलीजन और आपका जो भी नाम है, जेंडर, मैरिटल स्टेटस, उसके बाद डिटेल्स, ये सभी चीज़ डाल करके आपको यहाँ पर क्लिक करना होगा और यहाँ पर आपको रजिस्टर्ड नो वाले ऑप्शन पर क्लिक करना होगा। तो आपका जो रजिस्ट्रेशन है वो सक्सेसफुली हो जाएगा। उसके बाद लॉगिन करके आप लोग सभी डिटेल्स को फिल करके अप्लाई कर सकते हैं। तो इतना मैंने आपको बता दिया, आगे तो आप लोग कर ही सकते हैं। इसी तरीके से आप लोग इसको अप्लाई कर लीजिएगा। तो I hope आप इसको समझे होंगे। जो भी मेन इन्फॉर्मेशन था मैंने आपको बता दिया। फिर भी अगर आपके मन में कोई कन्फ्यूजन, डाउट, क्वेरी रह गया होगा तो नीचे कमेंट करके पूछ सकते हैं। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए शुक्रिया और थैंक यू।